अब इस में लेक्चर के अंदर हम सीखेंगे नेम से स्ट्रक्चर को किस तरह से डवलप किया दरता है अगर आपको किसी कंपाउंच का आई पीसी नेम दिया गया है तो आप स्ट्रक्चर में कैसे बदलेंगे एक्जामिनेशन के अंदर कन्वर्जन आते हैं जहां सिर्फ नाम दिया गया होगा और उस नाम के basis पे आपको structure को पहचानना है और उसको जो भी कहा है उसमें convert करना है तो आईए मैं सिखाता हूँ आपको किस तरह से given name से आप structure बनाएगे देखें suppose आपको कहा गया है टू ब्रोमो थ्री मिथायल थ्री मिथायल हैक्स फोर इन फोर इन वन अल ये compound दिया गया है आप सबसे पहले word root की तरह ध्यान दें word root क्या है word root है यहां पर hex तो इसका मतलब आप six carbon को इस तरह से लिख लेंगे hex का मतलब six आपने इनको लिख दिया अब इस chain की numbering करेंगे either from left और from right जहां से मन करें let मैं यहां से numbering कर देता हूँ one two three four five six यह numbering कर देंगे तो word root को देखा सबसे पहले फिर numbering कर दी अब बहुत असान जो जहां दिया गया है connect कर दें और फिर hydrogen से balance पूरी कर देंगे जिसे आप देखें first position पे all all क्या होता है aldehyde functional group तो हमने first वाले को aldehyde बना दिया third पे methyl है यहां methyl लगा दिया two पे bromo है bromine लगा दिया four e यानि four पे double bond है और अब balances को hydrogen से पूरा कर दिया यानि CS3, H, H and so on हमारे compound का structure हमारे सामने है अब अगर structure बना लिया तो conversion करने से कोई रोख ही नहीं सकता आप definitely conversion को कर पाएंगे आप से conversion आसामने से शुख़एंगे